हेलो Kids, स्वागत है आपका epedagogue hindi में। आज epedagogue hindi में हम स्टार्ट करेंगे क्लास फर्स्ट की हिंदी की बुक से लेसन नंबर फोर, जिसका नाम है पत्ते ही पत्ते। तो बच्चों, पत्ते तो हम सब जानते हैं किसको कहते हैं। पत्ते हम लीव्स को कहते हैं। आपने बहुत सारी तरह की लीव्स देखी होंगी। कुछ लीव्स कैसी होती हैं, लंबी होती हैं, कुछ घुमावदार होती हैं और कुछ झालर जैसी होती हैं। तो बहुत सारे आकार की पत्तियां होती हैं। कुछ ऐसे होती हैं आपकी हर्ट वाली शेप की पत्तियां, बहुत सारे शेप की पत्तियां देखी है ना आपने। और क्या-क्या देखी है, जैसे कि कुछ पत्तियों को जब आप टच करते हो तो वो सॉफ्ट होती हैं, कुछ स्मूथ होती हैं, सिल्की सिल्की सी होती हैं, और कुछ पर जब हाथ लगाते हैं तो वो थोड़ी रफ होती हैं। कुछ पत्तियों पर आपको बारीक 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 लाइनें नज़र आती हैं, तो उन लाइनों को कहते हैं नसें, वो पत्तों की नसें होती हैं। तो कुछ पत्तों की नसें उभरी हुई होती हैं, यानी जिनको हम हाथ लगाते हैं जिन नसों को, तो वो हमें महसूस होती हैं। और कुछ पत्तों की नसें ऐसी होती हैं जो सिर्फ हमें दिखाई देती हैं लेकिन हमें फील नहीं होती। तो अब आपको पता चला ना कि पत्तियां कितने सारे आकार की होती हैं और पत्तियां कैसी होती हैं छूने पर। इसीलिए आज का हमारा जो ये लेसन है पत्ते ही पत्ते, ये बहुत सारी पत्तियों के बारे में है। तो देखते हैं कि इसमें क्या है। स्टार्ट करते हैं लेसन, लेसन नंबर फोर, पत्ते ही पत्ते। दीदी बोली, मैं पाँच तक गिनूंगी, गिनती शुरू करने से पहले तुम लोग गोला बनाकर बैठ जाओ। एक, दो, तीन, चार। अब क्या बता रहे हैं यहाँ पर आपको दीदी। दीदी कौन? जो आपकी बड़ी बहन होती हैं। जो बड़ी बहन होती हैं उनको क्या कहते हैं? दीदी कहते हैं। दीदी कहती हैं कि मैं पाँच तक गिनूंगी, मैं पाँच तक काउंटिंग करूंगी, जैसे वन टू थ्री फोर फाइव। गिनती शुरू करने से पहले, काउंटिंग स्टार्ट करने से पहले तुम लोग गोला बनाकर बैठ जाओ। कैसे बैठ जाओ? गोला बनाकर। फिर दीदी गिनती स्टार्ट करती हैं, एक, दो, तीन, चार। पांच बोलने से पहले ही मैं दौड़ी, पांच बोलने से पहले ही मैं दौड़ी। और देखो अब क्या हुआ नेक्स्ट पेज पर, धड़ाम से बैठ गई। उधर दीदी ने गिनती पूरी की और इधर हम सब गोला बनाकर बैठ गए। दीदी काउंटिंग कर रही थी, जैसे कि एक तरफ से दीदी काउंटिंग कर रही थी वन टू थ्री फोर। तो ये जो छोटी बच्ची है ये क्या करती है, ये पांच बोलने से पहले ही धड़ाम से, जैसे कि जब बहुत जोर से बैठते हैं तो कैसी आवाज आती है, धड़ाम की, तो ये धड़ाम से बैठ गई। और उधर दीदी ने गिनती पूरी की और फिर सारे बच्चे गोला बनाकर बैठ गए। देखो पिक्चर में सबने ये सर्कल बना लिया और सर्कल बना के बैठ गए।
आज दीदी पत्ते लेकर आई थी। दीदी क्या लेकर आई थी आज? पत्ते। देखिए अब यहाँ पे देखिए कितने सारे पत्ते हैं और कितने अलग-अलग तरह के अलग-अलग शेप के पत्ते हैं। देख रहे हैं ना आप पत्तों को, कितने सारे आकार के पत्ते हैं। अभी पढ़ते हैं आगे। कितने सारे पत्ते, तरह तरह के पत्ते। हमने पत्तों को अच्छे से देखा। कुछ पत्ते लंबे थे, कुछ गोल थे, एकदम गोल, कुछ छोटे, कुछ बड़े। अब पत्तों के बारे में बताया है कि कैसे थे। हमने पत्तों को बहुत ध्यान से देखा। कुछ पत्ते बहुत लंबे थे, देखिए कितना लंबा पत्ता है। कुछ पत्ते गोल थे, ये रहा गोल पत्ता। तो और क्या है, तो कुछ पत्ते गोल थे, एकदम गोल, कुछ छोटे कुछ बड़े। देखिए कुछ छोटे छोटे पत्ते हैं और कुछ बड़े बड़े पत्ते हैं, कुछ पूरा गोल पत्ता है। तो ये बहुत सारे तरह के पत्ते हैं। आगे देखते हैं। एक था लाल, एक पत्ता पीला और कत्थई रंग का था। एक पत्ते पर नसें दिख रही थी। एक पत्ता कतरीला था। एक पत्ते का डंठल एकदम सीधा था। एक पत्ता झालर वाला था। अब देखो कि क्या बता रहे हैं कि एक पत्ते का तो रेड कलर था। कौन सा कलर था? रेड कलर था। एक पत्ता पीला था और एक पत्ता कैसा था? पीला और कत्थई, यानी कि येलो, येलो और ब्राउन, आधा येलो और आधा ब्राउन। और एक पत्ते पर नसें दिख रही थी। बच्चों देखिए ये जो आपको लाइंस नजर आ रही हैं, ये लाइनें होती हैं पत्तों की नसें। तो एक पत्तों पर नसें दिख रही थी। एक पत्ता कतरीला था। कतरीला कैसे, देखिए ये बना हुआ है ना, ये ऐसे ऐसे, तो ये क्या है, ये एक पत्ता कतरीला। एक पत्ते का डंठल एकदम सीधा था। अब इसका ये जो डंठल है ये पूरा एकदम सीधा है। और एक पत्ता झालर वाला था। झालर वाला यानी कि फ्रिल वाला। देख रहे हैं ना आप इसको, ये कैसे झालर झालर जैसा बन रहा है। तो एक पत्ता कैसा था? झालर वाला था। अभी आपको पता चल गया कि कितने सारे तरह के पत्ते थे। फटाफट से हम क्या करते हैं, अब बुक का पेज टर्न करते हैं। तो बुक का पेज टर्न करने पर अभी ये आगे भी है, तो आगे देखते हैं। हमने पत्तों को छू कर देखा, कोई पत्ता एक तरफ से मुलायम था तो दूसरी तरफ से खुरदुरा। अब बच्चे कह रहे हैं कि जब दीदी ने हमें बोला कि सर्कल बना के बैठ जाओ और उन्होंने हमें पत्ते दिखाए, तो हमने पत्तों को छू कर देखा, हमने पत्तों को टच करके देखा, कोई पत्ता एक तरफ से मुलायम था, जब उसको हाथ लगाया तो वो छूने पर सॉफ्ट सॉफ्ट मुलायम मुलायम लग रहा था, तो दूसरी तरफ से खुरदुरा, यानी कि वो खुरदुरा था दूसरी साइड से। तो कुछ पत्ते बंधनवार जैसे लग रहे थे, तो कुछ पत्ते बंधनवार जैसे लग रहे थे। बंदरवार जैसे कैसे, देखिए ये इसका डिजाइन देख रहे हैं आप, ये यूं लाइन पर ऐसे, ठीक है ना। अभी आपको समझ में आ गया कि कितने सारे तरह के पत्ते थे। कोई पत्ता गोल था, कोई पत्ता लंबा था, कोई पत्ता बिल्कुल गोल, कोई पत्ता छोटा, कोई पत्ता बड़ा, कोई पत्ता लंबा, है ना। उसके बाद फिर बताया कि कोई लाल पत्ता था, कोई पीला पत्ता था, कोई कत्थई पत्ता था, और कुछ पत्ते छूने पे खुरदुरे थे तो दूसरी तरफ से वो मुलायम थे, कुछ कैसे पत्ते थे। फिर यहाँ पे उन्होंने बताया है कि कुछ पत्ते तो बंधनवार जैसे थे। देखिए बच्चों, अभी ये यहाँ पर खत्म हो गया। इसके बाद आपकी देखते हैं कि क्या है नेक्स्ट पेज पर आपको कुछ एक्टिविटी करनी है, तो देखते हैं हम नेक्स्ट पेज। ये रहा हमारा नेक्स्ट पेज। अब करने की बारी, ये एक्टिविटी है। एक्टिविटी में आपको इसमें कुछ पिक्चर्स लगानी होंगी, क्या पत्तियां लगानी है, देखते हैं प्रश्न पढ़ के। बगीचे में जाओ, पत्ते देखो, उन्हें हल्के से हाथ लगाओ, कैसा लगा? अब ये तो आप खुद करोगे, आप बगीचे में जाएंगे, पत्तों को हाथ लगाएंगे और बताएंगे कि आपको कैसा लगा। अगर, अ, खुरदुरा लगा तो आप बोलेंगे खुरदुरा लगा, अगर आपको चिकना लगा तो बोलेंगे चिकना लगा, अगर आप बोलेंगे मुलायम लगा तो मुलायम। आपस में बातें करे, करो, अपने आसपास से तरह-तरह की पत्तियां इकट्ठी करो, इन पत्तियों को कागज पर चिपकाओ, नीचे दी गई जगह पर पत्तियों के चित्र भी बनाओ। अब आपको बहुत सारी पत्तियां इकट्ठी करनी है, उनको अपनी कॉपी में पेस्ट करना है और जो ये बुक है यहाँ पर आपको पत्तियों का चित्र भी बनाना है। तो आप कोई भी पत्ती जो आपको अच्छी लगे आप वो पत्ती बना दोगे, ठीक है। जो भी पत्ती आपको अच्छी लगती है, जैसी पत्ती आपको बनानी आती है, आप वैसी पत्ती बना देंगे। अब आते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर है ये भी आपकी एक्टिविटी। देखो इसमें क्या करना है, पत्ते का पटाखा। पटाखा क्या होता है? पटाखे में कैसी आवाज आती है? पट पट पट। पटाखे को हम किससे जलाते हैं? माचिस की तीली से जलाते हैं। तो देखते हैं यहाँ पर हमको क्या एक्टिविटी करनी है जो पत्ते का पटाखा बन जाए। सामान एक पत्ता, बनाने का तरीका, एक पत्ते को अपने हाथ की थोड़ी खुली मुट्ठी पर रखो। क्या चाहिए आपको? बस एक पत्ता चाहिए। फिर देखते हैं कि एक पत्ते में से कैसे पट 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 की आवाज आती है। एक पत्ता लिया आपने, अब उसको क्या करना है, कैसे बनाना है। एक पत्ते को अपने हाथ की, अपने हाथ की, ये आपका हाथ है, यहाँ पिक्चर में आप देख रहे हैं, आपको अपने हाथ पर पत्ते को ऐसे रखना है, अपने हाथ की थोड़ी खुली मुट्ठी पर रखो। उसके बाद आपको क्या करना है, अब दूसरी हथेली से कसकर पत्ते पर वार करो। पिक्चर देखो ध्यान से, आपने ऐसे अपनी मुट्ठी पर पत्ता रखा, फिर दूसरे हाथ से आपको उस पर कसकर वार करना है, कस के प्रेशर के साथ वार करना है। तुम्हें एक गुब्बारे के फटने जैसी आवाज सुनाई देगी। कैसी आवाज सुनाई देगी? जैसे कोई गुब्बारा फट रहा है, फट फट फट।
जानो, पत्ते को मारने की बजाय उसमें अपनी उंगली घुसाकर छेद बना दो। अब हाथ से वार करो। क्या पटाखे जैसी आवाज आई? अब क्या करना है आपको, एक पत्ते पर, ये एक पत्ता है, एक पत्ते को मारने की बजाय उसमें अपनी उंगली घुसाकर छेद बना दो। अपनी उंगली से एक पत्ते में छेद बना दो। अब हाथ से वार करो। अब इस पर वार करो हाथ से। क्या पटाखे जैसी आवाज आई? तो सब बच्चे इस एक्टिविटी को करके देखेंगे। अब आते हैं हम बुक के नेक्स्ट पेज पर। तो बुक के नेक्स्ट पेज पर तो है हमारी इतनी बड़ी पिक्चर। क्या है इस पिक्चर में, जरा देखें तो, पहचानिए पहचानिए कहाँ का कब का सीन लग रहा है। ये तो मुझे लग रहा है कि जब स्कूल से छुट्टी होती है तभी तो ऐसा होता है ना, स्कूल से छुट्टी हो रही है। अगर बच्चे स्कूल आ रहे होते तो स्कूल में घुस रहे होते, लेकिन बच्चे तो अभी बाहर जा रहे हैं, कोई इधर जा रहा है कोई उधर जा रहा है, ऐसा ही हो रहा है ना। पढ़ के देखते हैं, बच्चों से बातचीत करें। इस समय स्कूल में क्या हो रहा है, बच्चे क्या-क्या कर रहे हैं, स्कूल से बाहर कौन-कौन सी गाड़ियां हैं, बच्चे घर कैसे जा रहे हैं। तो बच्चों ये स्कूल से छुट्टी हो रही है। जब आपकी भी स्कूल से छुट्टी होती है तो क्या-क्या होता है, कुछ इसी तरह का सीन होता है। अब आपको बताना है कि बच्चे क्या-क्या कर रहे हैं। कोई बच्चा देखो, कोई बच्चा स्कूटर पे, यहाँ से देखते हैं, कोई बच्चा स्कूटर पे घर जा रहा है, कोई ऑटो रिक्शा में बैठेगा अभी, और ये स्कूल बस है तो कुछ बच्चे स्कूल बस से जाएंगे, कुछ बच्चे साइकिल से घर जा रहे हैं, कुछ बच्चों को मम्मी लेने आई है, कुछ बच्चे रिक्शा में बैठकर जा रहे हैं, है ना। तो आपने देखा कि बच्चे अलग-अलग तरह से स्कूल से घर वापस जा रहे हैं। स्कूल के बाहर कौन-कौन सी गाड़ियां हैं। अब कौन-कौन सी गाड़ियां हैं, स्कूटर है, ऑटो रिक्शा है, बस है, साइकिल है, रिक्शा है। फिर आपको बताना है कि बच्चे घर कैसे जा रहे हैं। वो तो हमने बता दिया कि कोई रिक्शा से, कोई साइकिल से, कोई बस से, कोई ऑटो रिक्शा से, कोई मम्मी के साथ, और कुछ बच्चे पैदल भी घर जा रहे हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। तो है नेक्स्ट पेज पर आपका इससे रिलेटेड क्वेश्चन, घर कैसे जाओगी, आप घर कैसे जाओगी या घर कैसे जाओगे। मैं डैश से जाती हूँ, यानी कि आप घर, जब आप स्कूल से घर आती हैं तो कैसे आती हैं। जैसे कि मैं तो रिक्शे से जाती हूँ, यानी कि जब मैं स्कूल से घर जाती हूँ तो मैं रिक्शे से जाती हूँ। कुछ बच्चे बोलेंगे कि मैं तो बस से जाता हूँ, तो वो बच्चे बस लिख देंगे। कोई बच्चा बोलेगा कि मैं तो साइकिल से जाता हूँ, तो वो क्या लिख देंगे, साइकिल लिख देंगे, है ना। ऐसे ही आप सारे नाम लिख देंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा है रिक्शा।
तुमने इनमें से किसकी सवारी की है? सही जगह पर हाँ या नहीं का निशान लगाओ, यानी कि आपको राइट या रॉन्ग का निशान लगाना है। तो बच्चों आपको पता है ना यहाँ पर आपको क्या लिखना है, rickshaw, bus, cycle, auto rickshaw, scooter, कोई भी नाम आप लिख दोगे। दोबारा से हम लिख देते हैं यहाँ पे, आप बस लिख दोगे, आप स्कूटर लिख दोगे, जो नाम आपको याद आए आप लिख देंगे और जिससे आप जाते हैं। फिर आते हैं हम नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पे हमको करना है राइट और रॉन्ग का निशान लगाना है। ये है एक कॉलम में आपकी सवारी, मैंने सवारी की है, मैंने सवारी नहीं की है। यहाँ पर कुछ सवारियां हैं, यानी कि सवारियां क्या है जिनसे में बैठकर हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तो ये सवारी है, आप किस में बैठे हैं और किस पर नहीं बैठे हैं। जिस पे बैठे हैं उस पे राइट, जिस पे नहीं बैठे उस पे क्रॉस का निशान लगाना है। रिक्शा, रिक्शा में अगर आप बैठे हैं तो राइट लगाएंगे और अगर नहीं बैठे हैं तो रॉन्ग लगाएंगे। रिक्शा में तो सभी बैठते हैं। बस, बस में बैठे हैं तो राइट और नहीं बैठे हैं तो सवारी नहीं की है तो रॉन्ग वाला निशान। रेलगाड़ी, अब रेलगाड़ी में कुछ ही बच्चे बैठे होंगे, कुछ नहीं बैठे होंगे, तो मैं तो रेलगाड़ी में नहीं बैठी तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसकी सवारी नहीं की। ठीक है, मैंने रेलगाड़ी की सवारी नहीं की, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर आप राइट भी लगा सकते हो, क्योंकि ये तो हमारा सही कॉलम है ना कि मैंने सवारी नहीं की, तो यहाँ पर हम राइट का निशान लगा देते हैं। बैलगाड़ी, मैंने तो बैलगाड़ी की कभी सवारी ही नहीं की। साइकिल, साइकिल पर तो मैं बैठी हूँ। ऊंट, ऊंट की सवारी मैंने कभी नहीं की। स्कूटर पे तो मैं रोज स्कूल जाती हूँ और मैंने भैंस की सवारी भी नहीं की। तो आप बच्चों को क्या करना है, विद्यार्थी अपने अनुभव के आधार पर इसी तरह स्वयं भरने का प्रयास करें। आपको खुद भरना है, आपने जिसकी सवारी की है उसके आगे टिक लगा देंगे, जिसकी नहीं की आप कभी नहीं बैठे तो वहां उस कॉलम में टिक लगा देंगे। Then come on to the next page. देखो बच्चों नेक्स्ट पेज पर क्या है, तुम कैसे जाते हो। यहाँ पर भी अभी घर जाने का ही जो घर जाने का हमने पिक्चर देखा है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। दादी के घर, जैसे मेरी दादी तो गांव में रहती हैं और बहुत दूर रहती हैं, तो मैं दादी के घर रेलगाड़ी से जाती हूँ, तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, रेलगाड़ी। सिनेमा देखने, जब हम मूवी देखने जाते हैं तो किससे जाती हूँ मैं, स्कूटर से। और स्कूल में कैसे जाती हूँ, स्कूल बस से। बाजार या हाट, हाट या बाजार, हाट और बाजार दोनों एक चीजें हैं, दोनों मार्केट है, तो कैसे जाते हैं, पैदल या स्कूटर से। कुछ बच्चे बोलेंगे कि रिक्शा से भी जाते हैं, तो जो बच्चे जैसे जाते हैं इन जगहों पर, आप उन जगहों का नाम, जैसे कि इन जगहों पर आप जिन जरियों के थ्रू जाते हैं आप उनका नाम लिख देंगे। जैसे कि दादी के घर, अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि मैं दादी के घर बस से जाता हूँ, तो आप बस लिख देंगे। कुछ बोलेंगे कि मैं स्कूटर से जाता हूँ दादी के घर।
कुछ बोलेंगे कि मेरी दादी तो बहुत पास हैं तो हम उनके लिए पैदल लिख देंगे। ठीक है, अब सिनेमा देखने, सिनेमा देखने कैसे जाते हैं? सिनेमा देखने स्कूटर से जाएंगे कुछ बच्चे, कुछ बच्चे कैसे जाएंगे? किसी के पास भी होगा तो कुछ पैदल भी जा सकते हैं, कुछ बस से भी जाते होंगे मूवी देखने। तो आप ये सारे नाम लिख देंगे। स्कूल बस से जाएंगे, रिक्शे से जाएंगे, साइकिल से जाएंगे, तो ये सब बच्चे इसका आंसर अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे। अब फटाफट से हम बुक के नेक्स्ट पेज पर आते हैं।